नमस्कार, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे O B S studio की सेटिंग्स के बारे में। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है best O B S settings for recording in two thousand twenty five without lag. तो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हो, मैंने अपना O B S studio यहाँ पर ओपन कर रखा है। ये है O B S studio का सबसे लेटेस्ट वर्जन, ये है O B S thirty one point one point two, सबसे लेटेस्ट वर्जन है। दोस्तों, O B S studio से आप अपनी पीसी की स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हो, कोई गेम रिकॉर्ड करना है हाई क्वालिटी में वो भी कर सकते हो, यानी आप फोर के में भी अगर कोई रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। बस आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स करनी होती है, प्रॉपर सेटिंग्स करोगे तो आपकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी आएगी। O B S studio को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको सेटिंग्स का बटन दिखाई देता है, इसे आपको क्लिक करना है। इसके बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको वीडियो पर क्लिक करना है। अब यहाँ आप देखोगे यहाँ पर आपको बेस रेजोल्यूशन दिखाई देगा और एक आउटपुट रेजोल्यूशन दिखाई देगा। बेस रेजोल्यूशन बेसिकली आपके मॉनिटर का, आपके डिस्प्ले का रेजोल्यूशन होता है। मान लो आपका टेन एट्टी पी का मॉनिटर है या डिस्प्ले है तो यहाँ पर टेन एट्टी पी की मैक्सिमम क्वालिटी जो है टेन एट्टी पी की शो होगी। और अगर आपका फोर के डिस्प्ले है, फोर के मॉनिटर है तो यहाँ पर मैक्सिमम आपको फोर के क्वालिटी दिखाई देगी। तो मेरा मॉनिटर फोर के मॉनिटर है, इसलिए यहाँ पर maximum resolution four K show हो रहा है। अगर आपका टेन एट्टी पी मॉनिटर होगा तो वहाँ पर आपका फोर के का ऑप्शन दिखाई नहीं देगा। यहाँ पर एरो आ रहा है, एरो पर आप देख सकते हो मैक्सिमम रेजोल्यूशन फोर के हम सेट कर सकते हैं। उसके बाद टेन एट्टी पी कर सकते हैं, सेवन ट्वेंटी पी कर सकते हैं। अगर आपका मॉनिटर फोर के का नहीं है तो आपको यहाँ पर टेन एट्टी पी और सेवन ट्वेंटी पी दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पर फोर के में रिकॉर्डिंग करने वाला हूँ, तो यहाँ पर भी हम फोर के का रेजोल्यूशन रखेंगे और यहाँ आउटपुट में भी हम फोर के का रेजोल्यूशन रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हो डाउन स्केल फिल्टर, इसमें आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है। उसके बाद जो हमारा एफ पी एस वैल्यू है इसे मैं कर देता हूँ सिक्सटी एफ पी एस, आप चाहो थर्टी एफ पी एस भी रख सकते हो। और आप क्वालिटी अगर टेन एट्टी पी रखना चाहते हो तो यहाँ पर टेन एट्टी पी आप दोनों जगह पर सिलेक्ट कर लोगे तो टेन एट्टी पी में भी आपकी रिकॉर्डिंग हो जाएगी। तो वीडियो की सेटिंग यहाँ पर हो गई। उसके बाद यहाँ अप्लाई पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम जाएंगे अगले ऑप्शन पर, ये वाला ऑप्शन है आउटपुट। अब आपको आउटपुट में जाना है, यहाँ पर आउटपुट मोड आपको एडवांस सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा रिकॉर्डिंग का, रिकॉर्डिंग पर क्लिक करेंगे। और उसके बाद टाइप का ऑप्शन आ रहा है, इसमें आपको स्टैंडर्ड सिलेक्ट करके रखना है। उसके बाद रिकॉर्डिंग सेटिंग्स का ऑप्शन आ रहा है, इसमें आपको सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है रिकॉर्डिंग पाथ। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि कौन से फोल्डर में आप रिकॉर्डिंग करके रखना चाहते हो, यानी जो रिकॉर्डिंग होगी वो कौन से फोल्डर में जाके सेव हो। मैं आपको ये सजेशन देना चाहता हूँ कि सी ड्राइव जो होती है, जिसमें हमारी प्रोग्राम फाइल्स वगैरह, हमारा प्रोग्राम, हमारा विंडोज सॉफ्टवेयर जिसके अंदर इंस्टॉल हो रखा होता है, उसमें आपको इसे सेव नहीं करना है। किसी अलग ड्राइव में या फिर अलग किसी एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में भी आप इसे रख सकते हो। तो यहाँ पर ब्राउज पर क्लिक करके आप उस फोल्डर को सिलेक्ट कर लो जहां पर आप रिकॉर्डिंग को सेव करके रखना चाहते हो। तो मैंने यहां पर सिलेक्ट कर लिया है, एफ ड्राइव अपनी सिलेक्ट कर रखी है। उसके बाद ऑप्शन आएगा generate file name without space, तो इसे हमें अनटिक करके रखना है, इसे ऑन नहीं करना है। अब यहाँ पर आपको रिकॉर्डिंग फॉर्मेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके आगे आपको क्लिक करना है। इसमें आपको एक एम पी फोर का ऑप्शन दिखाई देगा, M P G four, M P four. आप इस फॉर्मेट को भी सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको कम टाइम के लिए रिकॉर्डिंग करनी है, कोई छोटी क्लिप आपको रिकॉर्ड करनी है तो एम पी फोर भी आप फॉर्मेट रख सकते हो, लेकिन एम पी फोर फॉर्मेट में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। अगर मान लो आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो, उस समय अगर ओ बी एस किसी कारणवश क्रैश हो जाए या कोई दिक्कत हो जाए तो आपकी पूरी रिकॉर्डिंग बर्बाद हो जाएगी, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए अगर आपको लंबी वीडियो आपको रिकॉर्ड करनी है तो उस प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको यहाँ पर सिलेक्ट करके रखना है ये वाला ऑप्शन, ये आ रहा है एम के वी। तो यहाँ पर आपको एम के वी वाला फॉर्मेट सिलेक्ट करके रखना है। अब आप चाहो तो कितनी भी लंबी वीडियो रिकॉर्ड करो, आपका ओ बी एस अगर रिकॉर्डिंग के दौरान आपका ओ बी एस किसी कारणवश बंद हो जाए, क्रैश हो जाए, तो आपकी जितनी रिकॉर्डिंग हो चुकी होगी वो आपको मिल जाएगी। एम के we format select कर लेना है। उसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है वीडियो एनकोडर का। तो आपका जो ग्राफिक्स कार्ड है उस ग्राफिक्स कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको शो हो जाएगा कि कौन सा एनकोडर आपको सिलेक्ट करना है। तो मेरा जो सिस्टम है उसमें एनवीडिया का ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है, तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है हमारा Nvidia N V N C H two six four, तो हम इसे सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके पीसी में ये ऑप्शन आ रहा है तो आपको ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है, और अगर आपके पीसी में इनमें से कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, केवल नीचे वाला ऑप्शन आ रहा है, तो आपको एक्स टू सिक्स फोर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। वो आपके ग्राफिक्स कार्ड पर डिपेंड करेगा कौन सा ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं Nvidia N V N C H two six four इसे मैं सेलेक्ट करूंगा। वीडियो एनकोडर के बाद ऑप्शन आता है ऑडियो एनकोडर। अब आपको ऑडियो एनकोडर में यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो मैंने सेलेक्ट कर रखा है, F F M P G A A C, ये आपको ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ऑडियो ट्रैक का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ आप देख रहे हैं ऑडियो ट्रैक में आपको one two three four five six इस तरह के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर अगर आप अपना कोई अलग अलग ट्रैक रिकॉर्ड करना चाहते हो, जैसे मान लो गेम का ऑडियो है वो आप अलग रिकॉर्ड करना चाहते हो, या फिर आपका कोई माइक का ऑडियो है उसे अलग रिकॉर्ड करना चाहते हो। अलग से मेरा मतलब ये है कि अगर मैं इन्हें यहाँ पर टिक कर दूंगा audio one, audio two, audio three, audio four, यानी अलग अलग हम अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करेंगे और जो फाइनल हमारी रिकॉर्डिंग आएगी उसको अगर हम किसी सॉफ्टवेयर में, वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर जाके अगर हम चाहें अपने ऑडियो की जो अलग अलग ट्रैक हैं उनको हम एडिट कर पाएँ तो वो हम यहाँ पर कर पाते हैं। और अगर आपको ऐसा कुछ नहीं चाहिए तो आप एक को ही यहाँ पर सिलेक्ट कर लो, जो आपका ऑडियो वन है, ऑडियो ट्रैक वन, इसे आप सिलेक्ट कर लो।
और उसके बाद रीस्केल आउटपुट वाला ऑप्शन डिसेबल रखना है। कस्टम मक्सर सेटिंग आ रही है, इसे हमें खाली छोड़ देना है। उसके बाद ऑटोमेटिक फाइल स्प्लिटिंग का ऑप्शन आ रहा है, इसे भी हमें अनटिक करना है, इसे टिक नहीं करना है और नहीं करना है। उसके बाद एनकोडर सेटिंग्स आ रही है, इसमें आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देगा रेट कंट्रोल। रेट कंट्रोल के आगे आपको क्लिक करना है। अगर आपके पीसी में कांस्टेंट क्यूपी वाला ऑप्शन अगर शो हो रहा है तो ये वाला ऑप्शन सबसे बेहतरीन है, ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। और अगर ये ऑप्शन आपके पीसी में नहीं शो कर रहा है तो आपको ऊपर वाला जो ऑप्शन है कांस्टेंट बिटरेट या सी we are वाला जो ऑप्शन है वो आपको सिलेक्ट करके रखना है। तो मैंने यहाँ पर कांस्टेंट क्यूपी सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है कांस्टेंट क्यूपी। कांस्टेंट क्यूपी यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो मैंने इसे सेवनटीन पर सेट कर रखा है। अब इसे आप जितना कम करोगे, मान लो मैं इसे ट्वेल्व कर दूं, टेन कर दूं, जितना मैं इसे कम करूंगा तो क्वालिटी हमारी अच्छी होती जाएगी, लेकिन फाइल साइज बड़ा होता जाएगा। तो इसे आपको ज़्यादा नहीं करना, ना ज़्यादा कम करना ना ज़्यादा करना है। आप इसको सेवनटीन पर सेट करके रख सकते हो या फिर आप इसे ट्वेंटी भी करके रख सकते हो। उसके बाद की फ्रेम इंटरवल आ रहा है, इसे आपको टू सेकेंड रखना है और प्रीसेट में आपको सिलेक्ट करके रखना है P six silver better quality. यहाँ पर आप देख सकते हो और भी ऑप्शन है, पी फाइव भी आप रख सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर पी सिक्स सेलेक्ट कर लिया है। पी सिक्स में भी आपको काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी देखने को मिलेगी। उसके बाद ट्यूनिंग आपको हाई क्वालिटी पर सिलेक्ट करके रखनी है और मल्टी पास मोड जो आ रहा है ये आपको टू पासेस क्वार्टर रेजोल्यूशन ये आपको रखना है। प्रोफाइल हाई रखना है और ये जो लुक अहेड वाला ऑप्शन है इसे ऑफ करके रखना है। उसके बाद जो नीचे वाला ऑप्शन आ रहा है इसे आपको टिक करके रखना है और बी फ्रेम टू रखना है। तो ये हमारी सेटिंग यहाँ पर हो गई। उसके बाद अप्लाई पर क्लिक कर दो। अब आपको यहाँ पर जाना है ऑडियो वाले ऑप्शन में, ऑडियो पर क्लिक करो। अब यहाँ आपको चेक कर लेना है, सैंपल रेट में आपको अड़तालीस किलोहर्ट्ज सेट करके रखना है, चैनल आपको स्टूडियो सेट करके रखना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। हमारी सारी रिकॉर्डिंग की सेटिंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद रिकॉर्डिंग करने के लिए यहाँ पर नीचे की साइड आप देख रहे हो, यहाँ पर रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा है, स्टार्ट रिकॉर्डिंग। स्टार्ट रिकॉर्डिंग पर आपको क्लिक कर देना है। तो अब मैं जो यहाँ पर बात कर रहा हूँ आपसे वो हमारे यहाँ पर रिकॉर्डिंग भी उसकी स्टार्ट हो चुकी है। ओ बी एस के अंदर इसकी रिकॉर्डिंग हो रही है। उसके बाद रिकॉर्डिंग को यहाँ से स्टॉप कर देते हैं। रिकॉर्डिंग हमारी यहाँ पर स्टॉप हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको अपनी रिकॉर्डिंग को अगर देखना है तो यहाँ पर आप देख रहे हो फाइल का ऑप्शन आता है ओ बी एस में, फाइल पर क्लिक करो। अब यहाँ आ रहा है शो रिकॉर्डिंग्स, शो रिकॉर्डिंग्स पर क्लिक करो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी रिकॉर्डिंग थी वो यहाँ पर शो हो रही है। तो यहाँ पर जो ओ बी एस की रिकॉर्डिंग हुई है ये एम के बी फॉर्मेट में हुई है। एम के बी फॉर्मेट को आपको एम पी फोर में कन्वर्ट करना होगा। तो एम पी फोर में कन्वर्ट करना भी बहुत ही आसान है। कैसे कन्वर्ट करना होगा वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। हम यहाँ पर ओ बी एस पर वापस आ चुके हैं। अब हमें एम के बी फॉर्मेट में जो हमारी फाइल रिकॉर्ड हुई है उसे हमें एम पी फोर में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए सिंपल यहाँ फाइल पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा रीमक्स रिकॉर्डिंग्स, रीमक्स रिकॉर्डिंग्स पर क्लिक कर दो।
O B S recordings का यहाँ ऑप्शन आ रहा है, उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब ये हमारी जो रिकॉर्डिंग थी यहाँ पर आ गई, इस रिकॉर्डिंग को सिलेक्ट कर लो, उसके बाद ओपन पर क्लिक कर दो। तो ये जो हमारी रिकॉर्डिंग फाइल थी वो यहाँ पर आ चुकी है, टारगेट फाइल हमारी यहाँ पर आ चुकी है। उसके बाद सिंपल आपको यहाँ रीमक्स पर क्लिक कर देना है और कुछ ही सेकंड में यहाँ मैसेज आया था रिकॉर्डिंग रीमक्स। अब ये हम यहाँ पर इसे ओके कर देते हैं, मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और उसके बाद वापस फाइल पर जाएंगे और उसके बाद शो रिकॉर्डिंग्स पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ आप देख सकते हो पहले एक फाइल थी, अब यहाँ पर दो फाइल हमारी हो चुकी है। ये वाली फाइल आप देख रहे हो ये एम के we format में है और ये फाइल हमारी अब एम पी फोर में कन्वर्ट हो चुकी है। इसे प्ले करके देख सकते हैं।
O B S के अंदर इसकी रिकॉर्डिंग हो रही है और इस रिकॉर्डिंग को हम
तो ये हमारी रिकॉर्डिंग यहाँ पर हो गई कंप्लीट। तो दोस्तों इस तरह से O B S studio thirty one के अंदर आप बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की रिकॉर्डिंग कर पाओगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आपको O B S studio के बारे में ज़्यादा जानना है, सीखना है, तो इसकी बहुत सारी वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है। O B S studio की प्ले लिस्ट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप O B S studio को सीख सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।